Good evening guys guys आप स्क्रीन पे देख सकते हैं Trident का चार्ट ओपन है हमारी स्क्रीन पे। और आज की जो वीडियो होने वाली है वो Trident के प्राइस एनालिसिस पे होने वाली है कि हमें आने वाले दिनों में यहाँ पे कितनी मूवमेंट देखने को मिल सकती है, कौन सी मूवमेंट या अप जा सकता है या डाउन जा सकता है, उसके अकॉर्डिंग ये वीडियो बनाने वाले हैं। और ये वीडियो हमारी खुद की स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग होने वाली है तो प्लीज़ गाइस वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल ना भूलें। Welcome to your YouTube channel. Guys आपका हमारे Affinity_Bull के यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। जैसे कि अभी हमने रिवील करा है कि जो आज की वीडियो होने वाली है वो होने वाली है Trident share price analysis पे। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए चले गए स्क्रीन पे चलते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं Trident का वन डे टाइम फ्रेम का चार्ट ओपन है। तो ये जो वीडियो गाइस होने वाली है वो हमारी खुद की स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग हम एनालाइज करने वाले हैं कि इसका प्राइस प्रिडिक्शन करने वाले हैं कि इसका प्राइस जो अप जाना चाहिए या डाउन यानी करेक्शन मिलनी चाहिए इसको, तो उसके अकॉर्डिंग ये वीडियो होने वाली है। तो वीडियो को गाइस एंड तक देखना बिल्कुल ना भूलें। गाइस हम ज़्यादा दूर तक तो नहीं एनालाइज करने वाले, मतलब प्रीवियस चार्ट नहीं एनालाइज करते, हम लोग इस लेवल से ही एनालाइज करते हैं। मैं जूम कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए कि हमारी स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग कैसे प्राइस मूवमेंट हुई है। गाइस आप ये जो लेवल देख सकते हैं, जैसे ही इसने ब्लैक कर्व को और ब्लू कर्व को क्रॉस ओवर करा, नेगेटिव क्रॉस ओवर, मतलब ब्लू कर्व ऊपर आ गया और ब्लैक कर्व नीचे आ गया, तो हमें एक डाउन ट्रेंड तो नहीं बोलेंगे, बट हाँ यहाँ पे एक्यूमुलेट हुआ। तो यहाँ पे ये चीज़ श्योर थी कि प्राइस अप नहीं जा सकता। आप यहाँ पे ये वाली कैंडल पे देख सकते हैं, यहाँ पे पूरा प्राइस रिट्रीव कर गया, इस ब्लू कर्व को के ऊपर ट्रेड हुआ ही नहीं ये स्टॉक। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि हमारी जो स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग ये ब्लैक कर्व अप होना चाहिए और ब्लू कर्व डाउन होना चाहिए। जैसे कि आप इस लेवल पे देख सकते हैं, जो ये ब्लू कर्व और ब्लैक कर्व बहुत ज़्यादा नैरो हो गए और यहाँ पे आप देख सकते हैं कंसोलिडेशन फेज चला। जैसे कंसोलिडेशन फेज चला और ब्लैक कर्व अप हो गया और ब्लू कर्व डाउन हो गया, तो हमें Trident में एक तेजी देखने को मिली विथ वॉल्यूम। गाइस आप देख सकते हैं विथ वॉल्यूम हमें एक Trident को वो, हमें तेजी देखने को मिली, जो कि प्राइस ऑफ फोर्टीन रुपीज़ से हमें nineteen, nineteen rupees to twenty five पैसे पे हमें तेजी देखने को मिली। इस लेवल पे प्राइस ने करेक्शन क्यों दी, तो ये बातें भी हम इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये ब्लैक एंड ब्लू कर्व है, ये बहुत ज़्यादा वाइल्ड हो गए, ठीक है, मतलब एक दूसरे से दूर हो गए। और जो ब्लैक कर्व है वो share price, मतलब जो Trident का share price है उससे बहुत ज़्यादा दूर हो गया। तो इट्स मीन्स कि ये छोटी सी करेक्शन देने वाला है। और आप इस लेवल पे देख सकते हैं कि आरएसआई जो है वो ओवरबॉट में चला गया है। तो इट्स कंफर्म कि यहाँ पे हमें एक छोटी सी करेक्शन देखने को मिल सकती है ब्लैक कर्व तक, ठीक है। जैसे इसने ब्लैक कर्व को टच करा, आप देख सकते हैं अगेन इसमें एक अच्छी खासी छोटी सी तेजी देखने को, मतलब ग्रीन कैंडल बनते हुए देखी। और अप इसलिए नहीं गया क्योंकि ये ब्लैक एंड ब्लू कर्व यहाँ पे देख सकते हैं अभी भी बहुत ज़्यादा वाइल्ड है। तो इस लेवल पे हमें एक्यूमुलेशन फ़ेज़ देखने को मिला। मीन्स कि जो ब्लैक एंड ब्लू कर्व है, इनको नैरो होते हुए देखने को मिलेगा। जो हमारी स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग है ब्लैक एंड ब्लू कर्व जैसे नैरो हो जाएँगे गाइस एक एक्यूमुलेशन फ़ेज़ चलेगा प्राइस मतलब स्टॉक के अंदर मतलब साइडवेज चलेगा एक्यूमुलेट होंगे बायर ठीक है? और जैसे ही नैरो हो जाएँगे, फिर हमें एक छोटी सी तेज़ी देखने को मिलेगी। तो इस लेवल पे आप देख सकते हैं कि हमें एक हल्की सी तेज़ी देखने को मिली और आरएसआई भी आप देख सकते हैं कि 70 के लेवल को टच करा और फिर हमें ब्लैक कर्व पे ही ट्रेड होते हुए स्टॉक को देखने को मिला। और आप इस लेवल पे देख सकते हैं कि इसने ना वन वन डे में ब्लू कर्व को डाउन मतलब नेगेटिव में ब्रेकआउट नहीं दिया। जैसे ब्रेकआउट देते तो हम अपना ऐसे लेके निकल सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे ब्रेकआउट नहीं दिया, फिर हमें एक अच्छी खासी विथ वॉल्यूम गाइस आपको देख सकते हैं विथ वॉल्यूम हमें तेज़ी देखने को मिली। और अगेन ये ब्लैक एंड ब्लू कर्व बहुत ज़्यादा वाइल्ड हो गए और आरएसआई भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक अच्छा खासा ओवरबॉट में चला गया था। और फिर प्राइस को डेफिनेटली था नो डाउट हमारे स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग प्राइस को छोटी करेक्शन देनी है। आप यहाँ पे देख सकते हैं करेक्शन दे रहा है प्राइस नो डाउट प्राइस गिरा है बट यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई वॉल्यूम नहीं आया सेलिंग का मतलब सेलर एकदम बिल्कुल एक्टिव नहीं है, यानी बायर बहुत ज़्यादा एक्टिव है और ये जो प्राइस गिरा है वो खाली प्राइस करेक्शन के लिए गिरा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। सेम एज वेल आप यहाँ पे देख सकते हैं, फिर अगेन यहाँ पे हमें एक छोटी सी एक्यूमुलेशन फ़ेज़ दिखी, हमारा जो ब्लू एंड ब्लैक कर्व है वो बहुत ज़्यादा नैरो है, फिर हमें अगेन एक तेज़ी देखने को मिली। आप स्क्रीन पे गाइस देख सकते हैं जैसे ही तेज़ी देखने को मिली ब्लैक एंड ब्लू कर्व बहुत ज़्यादा वाइल्ड हुए और यहाँ पे आप देख सकते हैं अगेन आर एस I overbought पे जा चुका है। फिर हमें एक करेक्शन देखने को मिली, आप स्क्रीन पे देखे गाइस, और फिर हमें ब्लू ब्लैक कर्व पे ट्रेड होता हुआ एक्यूमुलेट होते हुए बाहर दिखे। फिर हमें अब अगेन हमें Trident के शेयर में अगेन तेजी देखने को मिल रही है with volume guys, no doubt with volume. But एक चीज को हम अनदेखा भी नहीं कर सकते कि यहाँ से ये करेक्शन देगा। जैसे ये प्रीवियस चार्ट में हमने अभी एनालाइज किया कि हमारी स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग कैसे इसने प्राइस को करेक्शन दी है, तो नो डाउट गाइस कि यहाँ पे आप देख सकते हैं अपर सर्किट लगा, लेकिन यहाँ पे वॉल्यूम नहीं आया। तो इसका मतलब है कि हमें एक छोटी सी करेक्शन अब आने वाले दिनों में देखने को मिल सकती है 28, 27 के लेवल तक या 25 के लेवल तक। हम कह सकते हैं 27 और 25 के लेवल तक हमें Trident का शेयर आने वाले दिनों में एक छोटी सी करेक्शन में देखने को मिल सकता है। तो वहीं अगर मैं बात करूं, आप आरएसआई को भी इग्नोर नहीं कर सकते कि इसका जो आरएसआई है वो बहुत ज़्यादा ओवर बॉट में जा चुका है गाइस। और अब वॉल्यूम देखिए, जो आज की जो कैंडल बनी है, कैंडल बनी ही नहीं है, मीन्स अपर सर्किट लगा था नो डाउट, लेकिन यहाँ पे वॉल्यूम नहीं आया है। दैट्स मीन्स कि हमें यहाँ पे एक छोटी करेक्शन कल देखने को मिल सकती है या आने वाले दिनों में देखने को मिल सकती है। अगर आपके पास Trident का शेयर है तो आप यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, फिर वेट करें कि इस लेवल पे यानी 25 26 के लेवल पे आता है तो आप वहाँ पे अगेन बाइंग कर सकते हैं। यहाँ पे एक छोटा सा एक्यूमुलेट होता है, देन हमें फिर अगेन एक तेज़ी देखने को मिल जाएगी जो कि 40 या 45 के लेवल आने वाले दिनों में विद इन अ मंथ देखने को मिल सकते हैं। तो गाइस आप अपने शेयर पे नज़र बना के रखें। तो गाइस ये थी छोटी सी क्विक एनालिसिस हमारे स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग Trident के शेयर प्राइस पे कि अब ये अप जाने वाला है या डाउन जाने वाला है। आई होप आपको हमारी जो ये वीडियो है बहुत पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो please like share and comment. आप हमें अपनी क्वेरी को यानी अब किस पे वीडियो बनानी चाहिए, कौन से शेयर पे वीडियो बनानी चाहिए, वो भी आप कमेंट सेक्शन में ड्रॉप कर सकते हैं। हम डेफिनेटली आपके लिए वो वीडियो लेकर आएंगे। तो गाइस आप हमें ट्विटर हैंडल, Telegram, Instagram पे फॉलो कर सकते हैं for more update. Thanks to all of you watching this video. Thank you.